बताएं सर आज के लिए कुछ खास स्टार्ट।
ग्लोबल संकेत आज मेरे लिए मिले जुले हैं। थोड़ा इसराइल और हमास के बीच में जो तनाव बढ़ा है उसकी वजह से थोड़ी सी चिंताएं ज़रूर है, लेकिन एक बढ़िया चीज़ भारतीय बाजारों के लिए है दीप, जो सबसे बढ़िया इस सीरीज की शुरुआत है, और वो है एफ I की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन ग्यारह परसेंट से एक परसेंट बढ़ी ज़रूर है, लेकिन बारह परसेंट ही है अभी भी लोएस्ट लेवल पर। तो यहाँ से नीचे जाने की गुंजाइश कम और एफ I की तरफ से इंडेक्स में खरीदारी का स्कोप ज़्यादा नजर आता है। अगर ऐसे में बड़े गैप के साथ, जो कि मैं वीकेंड पे देख रहा था पचानवे सौ पॉइंट नीचे गिफ्ट निफ्टी था, तो मेरा तो विचार ये था कि अगर सौ पॉइंट नीचे खुले तो खरीदना बनता है, और तब आपका लेवल लगभग लगभग अठारह नौ सौ पच्चीस अठारह नौ सौ पच्चीस के आसपास का आता है, तो वहाँ बंद आता है, तो वहाँ एक एंट्री पॉइंट बहुत बढ़िया निकल कर आता है। देखते हैं खुलते हैं नहीं खुलते, लेकिन एक अच्छी बात है कि शुक्रवार को जो रिकवरी आई है भारतीय बाजारों में उस सीरीज के पहले दिन, उसके बावजूद भारतीय बाजार अभी हल्के हैं, पोजीशंस बहुत ज़्यादा नहीं बनी है, लॉन्ग्स इतने नहीं है कि आपको पचास पॉइंट नीचे खुलते एकदम से सबका बेचने का मूड हो जाए कि अरे मैं तो मर गया, है ना। तो लो, एक तो गुरुवार को वैसे ही एक्सपायरी पे हल्के हो चुके थे, शुक्रवार को रिकवरी हुई, लेकिन बड़ी पोजीशंस शुक्रवार को अभी भी नहीं बनी। इसके अलावा जब तक गुरुवार के लेवल्स जो नीचे के हैं, अठारह आठ सौ पच्चीस के आसपास का निफ्टी का आठ सौ सैंतीस का लो था, Bank Nifty का बयालीस एक सौ का लो था, तो वो जब तक ना टूटे तब तक नई चिंता मत करें, ठीक है।
गॉट it, ठीक है।
Reliance के नंबर्स ठीक हैं, लेकिन आज के जो सेक्टर आपको ध्यान में रखना है वो Pharma है। Pharma मजबूत रहना चाहिए। एक ही जगह प्रॉब्लम है आज, वो है बैंक्स और एनबीएफसी। बैंक्स और एनबीएफसी के वीकेंड पर एक ढंग का रिजल्ट नहीं है, मतलब किसी को भी देख के ऐसा मजा नहीं आया कि आपको खरीदने का मन करे।
मजा नहीं आया।
अब कुछ लेवल्स आपको दे दूं, अठारह आठ सौ पच्चीस, अठारह नौ सौ पच्चीस आपके लिए मजबूत सपोर्ट का काम करेगा, ये आपके लिए मजबूत सपोर्ट है, आसानी से नहीं टूटेगा। और बयालीस एक सौ पच्चीस, बयालीस दो सौ पचहत्तर Bank Nifty पर मजबूत सपोर्ट है आज आपके लिए। ऊपर की तरफ उन्नीस एक सौ पच्चीस, उन्नीस दो सौ पचहत्तर, ये डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज है आपके लिए रुकावट की, और Bank Nifty के लिए तैंतालीस हजार एक सौ पचास, तैंतालीस हजार तीन सौ पचहत्तर ये रेंज है ऊपर रुकावट की, जिस पर आपको फोकस करना है।
गॉट it. चलिए, ये है आपके लिए सारे के सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स। और भी लेवल्स की बात करें उससे पहले आज के संकेत
और इस बार लंबे समय बाद दीप ऐसा हुआ कि मैं इस वीकेंड पे मुंबई में था, नहीं तो जनरली ट्रैवल बहुत होता है, तो इस बार मैंने वीकेंड पे यहाँ होने का फ़ायदा उठाया। आपने देखा होगा आठ दस लाइन वाली स्टडी मैंने आज तक कभी नहीं दी है।
स्ट्रैटेजी बिल्कुल
प्लस रिजल्ट एनालिसिस भी इतने सारे रिजल्ट आए, लेकिन सारे रिजल्ट एकदम गोट गोट के पढ़ के आया हूँ, पूरा एकदम याद हूँ।
बहुत सारे किए सारे रिजल्ट्स ना। चलिए,
हाँ, तो रिजल्ट एनालिसिस में मजा आएगा।
मजा आएगा।